1932 की बात करेगा, वो ही जहरकंड में राज करेगा, इस पर क्या कहेंगे? अब जब चीजें कोर्ट में चेलिंजबल हो गया, उसके बाद आके बोईस मेसेजबेज के काम कर रहे हैं, तो यह सीख के आना चाहिए, या आके सीखना चाहिए, पॉब्लिक सार, ऐसा जन समर्थन मिल रहा है सार, अब देखो, लोगों में उत्सा जिस रूप से है, मानो बि परिनाम बिल्कुली बहुत बड़ा जना देश हमारे एंडी के पच में, पार्टी के पच में मिलने वाला है, सर, जब भी मुख मंतरी अभी रामगड के दोरे पे जो मुख मंतरी आ रहे हैं, तो वो एक ही बात कह रहे हैं मंच से, कि जो 1932 की बात करेगा, वो ही जहरकंड म में राज करेगा, इस पर क्या करेंगा, मुख मंतरी तो 1932 की बात इधर मजबूरी से कर रहे हैं, जब केस मुख रहा हुआ, उक्या जाने 1932 का संदर में, अगर उनको मुख मंतरी आइडिया रहता, तो गलत प्रस्ताव लेके हाउस में जाते नहीं, हाउस के अंदर बहस कर आ रही है आच्सू, यह उनका चरित रहा है, जारकन मुक्ति मोर्चा के चरित 44 साल में जारकन अलगराज के नम पर एही कर रही थी, अटल जी आए, तब जाके आच्सू के संगस, अटल जी का प्रियास और उनके नित्वित में यह चीज़ संभव हो पाया, कि अलगराज मि मिल रहा है सर, लेकिन कोई विकास की, पहली बार चुनाओं को फैस तो नहीं कर रहे हैं आप, हमारा मंच विकास की बात करता है, हम लोग विकास की बात करते हैं और विकास करके देते भी हैं, क्या विकास होगा सर, अगर आच्सू को मौका मिलती है, तो क्या, आज भी यहा पढ़ाए दवाए और ने तीनों चीजें इन मिडिल कलास परिवार के लिए गरिब परिवार के लिए एक चलैंजबल होगा रहे ह क्यार उनसे दूर होते जारह है पॉलिटिकल लोगों को तो सब्से जारै इन तीनों पर करना है चुकि ये चीजें इतनी महती हो जा रहे हैं, कि लोग अच्छा effort नहीं कर पा रहे हैं, इससे बहुत दूर उर जा रहे हैं, उनके लिए ना नियाई ग्राम सभा से लेकर कोट तक में वो अप्रोच कर पा रहे हैं, ना स्वास सेवा उनके लिए बेहतर वरस्ता है, ना पढ़ किये हैं, 65 साल के पूरे ही में एक ब्लोग तो बता दे, जिस गाउं को उन लोगों ने सजाया है, एक उतरन दे दो, खेली बहुत बहुत दुनवाद सर, ये हमारे आच्छु सुप्रीमो सुदेश कुमार महतो जी थे हैं, जिन से अभी हम बात चीत कर रहे थे,